नमस्कार दर्शकों आज हमारे साथ देश के यशस्वी प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जी जूड रहे हैं एक खास इंटर्व्यू में टाइम्स नाव और टाइम्स नाव नव भारत के दर्शकों के लिए प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जी नमस्कार और बहुत सवाद समय देने के लिए नाव को भी बहुत बहुत नमस्खार मैं नावी का फुमार और सर आप कैसे हैं केमचो केमचो लेकिन अब आधत साथ कफ हो गई मेरा एक प्राब्लम है भाई हिंदी बोलने के आदत इतनी हो गई कि कुछ परिवार जो अब मूल हिंदी भासे लेकर गुजरात में बसे तो शिकायत करते थे का आपको मुझ में गुजराती अच्छा नहीं लगता है आप गुजराती मत बोलो में कल तो आप बंगाल में बांगला भी बोल रहे हैं मैं को से करता हूं जी तो बहुत सी भाषा है आपने मैं मैं संपर्ग मुझे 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 इच्छा भी रहती है कि मैं इसको सीखू तोड़ा प्रधान मंत्री सबसे पहले सवाल जो मैं पूछना चाहूंगी को यह कि दो फेस के चुनाव तो हो चुके हैं आपका नामांकन और कुछ नामांकन भी डरते डरते चलते चलते हो गए हैं और आपका नामांकन कब हो रहा है और काशी से यह जो आपका नाता है यह काशी का नाता आपके लिए क्या माइने रखता यह आखरी फेस का जाते जाते यूस्ट में तो यह लास्ट फेज में मेरा चुनाव है का और मेरी पार्टी ने फिर एक बार मुझे काशी क्या उम्मेद्वार बनाने का ताय किया है कि मैं लेकिन थोड़ा भावुक हो स्वेबन में राजनीतिक दर्श्टी से जो भी होगा कि मैं जब 2014 में काशी गया तो नामांकन के बाद को लास्ट मोमेंट टाय हुआ तो मेरा काशी जाना तो नामांकन के बाद ऐसे मेडिया के लोगों ने मिज़े पकड़ा है तो मेरे मुझे ऐसे एक भाव निकल गया और उत दिन आप देखेंगे मैं काया नहीं था अचानक ही मुझे पकड़ा था मैंने का देखें भई न मैं यहां आया हूँ न मुझे किसने भेजा है मुझे तो मां गंगा ने बुलाया है ऐसा मैंने 2014 लेकिन आज 10 साल के बाद मैं पूरे भावुकता से कह सकता हूँ कि उस समय मैंने कहा था कि मां गंगा ने मुझे बुलाया है आज मुझे लगता है कि मां गंगा ने मुझे गोर लिए तब ही दज साल बिद गये है काशी से इतना नाता जूड़ गया कि अब मैं कभी भी बोलता हूं तो ही कहता हूं मेरी काशी और इसलिए एक मा बेटे का जैसा हूं रिष्टा हूं मैं मेरी काश्य के साथ हूं लोक्तंत्र है ना मांकर भी भरेंगे लोगों से आशिरवाद भी मांगेगे और लोग आशिरवाद देंगे भी लेकिन यह रिष्टा जन प्रतिनी दिवाला नहीं है यह रिष्टा किसी और ही अनुभूती कहा है जो मैं फिल करता हूं और इसलिए उमिद्वार ना मांकर चुनाव लोक्तंत्र की पक्रिया हैं पुरी करेंगे परियरिष्टा मा बेटे का जी और आपने इसका मतलब सेवा भी मा के तौर पर ही कि जो काशी में इतना विकास होगा है कि एक करता है होता है जन पत्रीज दिएगा यह लेकिन मैं अपने आपको कभी भी ऑ यह मैंसूस नहीं किया गुमत का कहा गुजरात का अ काश कर लोगों नहीं इतना प्यार दिया कि कलपना ने कर सकता हूं कि नमांकन नमांकन आपका पाइल कर बहुत प्राब्यम दी तेरा चोदा कर चल लेगे और कारिकम बहुत हैं तो उसमें से वेड्जस करके कुछ निकालेंगे या प्पोड़ा मानते हैं इस समय के हिसाब से बढ़ा इंट्रेस्टिक व्या बता दो आ प्रणुमकर जी साब से बात करने में जी तो मैंने का इच्छा है अगर आपको सुविदा हो क्योंकि यह कारिकम तो राश्पति जीका होता है वहार करेंगे तो अच्छा होगा तो वो जो समय लोगोंने मुझे बताया था बढ़े साब दीन में करना अच्छा होगा तो अब उस समय तो धूप बहुत होती है तो मैंने कैसे करेंगे तो बढ़े साम को करेंगे तो अच्छा होगा तो मैंने ठीके साम को कर लिजी तो शाब कुट्टा हुआ हुआ उस समय मैं आपने देखा अख्पारों में बहुत आर्टिकल छपते थे इंटर्वी शपते थे यह मूर्थ फिक नहीं है मोदी जी गलत कर रहे हैं यह इसका कोई उपाही भी नहीं शास्त्रों में भाद्धिपाती गांद मुझे भी काफी लोग के बीच में थोड़ा समय था तो मु हर समय सही समय है यही समय सही समय है प्रदार मंत्री जी तो आप अभी भी यह मान रहें कि वो 400 का करद हचीव हो जाएगा मुझे अभी भी समझ नहीं आ कि आप लोग अच्छा होता है आप लोग मैंने पहले मेरा इंटर्यूव कर लिए होता है तो मैं जारा ठीक से बता देता आपको आप यह तो देखें आज हमारा सिटिंग एंपी कितने हैं कभी यह तो दिमाग खपा यह जी हम दो हजार उननीस में जीत के आए तम एंडी है मोट माप सब्सक्राइब 359 यह अतना कुछ था फिर यह आंद्रे की पार्टिकर पार्टी और उडिसा की वह हमेशा हमारे साथ रहे तो वह करीब 35 लोग है फिर नौर्दिस के लोग हमारे साथ रहे हमेशा तो हम अल्रेडी इन्हें फॉंक्शनल वे में कहें एंडी प्लस इस अल्रेडी हम पार्लामेंट में 400 थे यह लोगों को क्यों असर हो रहा है कि 400 400 400 ठीक है कि छब्दों में आया लेकि रियालिटी यह है कि हम अल्रेडी 2014 से 19 करीब करीब 400 MPs के सहयोग से ही समसुद चला है यह नंबर आप सही बता रहे हैं लेकिन बीजेटी से एक अलाइंस की बात हुई जो थोड़ी दूर चली और फिर रह गई तो अलाइंस नहीं रही पर सपोर्ट जरूर रहा हमें हम पहले प्रदान मंत्री जी सवाल अगर पॉलिटिक्स पर पूछूं तो बीजेपी का आरोप है कि कॉंग्रेस का घोशना पत्र बहुत ही डिवाइसिव है हाला कि कॉंग्रेस आलोचना करती है बीजेपी की ये कहके कि आप दो और दो बाइस बनाने की कोशिश कर रहे हैं क्योंकि चाहे वो वेल्थ रीडिस्टिब्यूशन हो या इनहेरिटेंस टैक्स हो ऐसी कोई भी बात उनके मैनिफेस्टों में नहीं है ये कही ना कहीं बीज साब साब कहा गया है न बोलने में किसी ने गलती की है न लिखने में गलती की है न देश के कानून में कोई गलती है सीधा सीधा वो कानून सिटीजन्सिब देने के लिए है उसमें कहीं पर भी सिटीजन्सिब लेने का नहीं है दो साल हो गए है कॉंग्रेस पार्टी जो जूट फैला रही है क्या कभी आप ने उसका फैट्रेक किया क्या कभी पाट साला में उनके कपड़े उतारे गया क्योंकि जूट इतना चला है जब कि हम उनके एक-एक स्टेटमेंट देख लीजिए अब जैसे ये इन हेरेटन टेक्स की बात लेका आए है कोई मुझे बनाई है दुनिया के किसी भी डवलपिंग कंट्रीज में इस प्रकार का प्रहुप हो आए क्या अब साम्यवादी विचारदार के बाद छोड़ दीजिए इनके गोशापत्र में और उनकी स्पीची में जो बाते हैं आपको एक साथ मिला कर एक कहनवास पर रखन है हर कोई बोल रहे हैं और फिर उनकी गोशणापत्र में जो लिखा है और पहले जो मनमूह सिंग जेने लत अब प्लीक ळी बात यह तो फिर आपिर सरवे करने की बात करते हैं कि हम शब ले लेंगे और बाट देगे जब आप लेंगे और बाट देगे की बात करेंगे तो फिर वो किसको देंगे तो जो मनमद जीए कि कहा तो उनको देंगे तो साफ साफ जो बाते होती हैं कि ये अलग-अलग डॉट्स को जब बिठाते हैं तो रती भर्मी मेरी बात में question condition है ही नहीं उनके भाषा उनके शब्द उनका लिखी निर्णाय नमबे के बाद उन्होंने अब तक किये गए सारे प्रयास सच्चर कमीटी की रिपोर्ट के बाद उन्होंने किये गए निर्णाय सबकों अगर एक कहनवास पर देखेंगे तो उनके इरादे साफ हैं ये उनका hidden agenda है सा मैं मैं ही मानता हूं सिर्फ बोलते समय रहरं इस बार मैंने उनको खुल करके बेनकाप किया मैं इसलिए वह बोखला लगे हैं सालों तक राव्मंधिर के बात करते हैं करते थे मैं अगर मेरा मैनिफेस्टों दस पेज का होता था लास्ट लाइन लिखते थे राम मंदिर 370 कॉमन सिविल को लास्ट लाइन होती थी और सालों से हमारी एक ही टर्मिनल लेकिन दूसरे दिन ख़बारों के हेडलाइन राम मंदिर होती थी उद्दिन की टीवी डिवेट राम मंदिर होती थी और फिर चर्चा में यह होता था तारिक नहीं कि यानि हमारे मेनिफेस्टों के दज्जियां उड़ा देते थे हम गरीबों के लिए उजनाय लेकर आते थे एक शब्द इस देश के मिडिया में कभी चर्चा में नहीं आया चर्चा में सर्व एक तीन चीज़ा रखी गई आज कॉंग्रेस के बचाओं में में क्यों काम कर सब्सक्राइब कोई कारण नहीं है यह मिडिया का काम था कि उनके पाच मैनिफेस्टों लेकर करके आनालिसिस किया जाए और उनकी इरादों का उनकी भाषाओं का उनकी बातों का अब देखिए संभीधान कि इस देश में संभीधान का स्पिरिट परदा करना चीए नहीं क बढ़ना चाहिए आप ऐसा तो नहीं कि सिर्फ वकीलों और जजीज के लिए ही समीदान हो गई समीदान देश के कॉमन में से जूड़ना चाहिए इन्हों ने समीदान की कभी परवा नहीं की जब मैंने प्रस्थाव लाया कि हम समीदान दिवस मनाना चाहते हैं खरगे जी ने खूद्री ने पार्लामेंट में विरोध किया उनका भाशन है उन्होंने कहा 26 जन्वरी तो है अलग से समीदान बना दिवस मना जब क्या है वह हमारी आने वाली पीडियों को उसके प्रतियों सद्धार का भाव पैदा करना चाहिए स्कूल कॉले डिवेट सब का भी चर्चा उन्हें जब उसका महत्में बढ़ाएंगे तो फिर मैंने कहा कि जब उसके 60 साल हुए थे समीदान के तब भारत ने इसको अच्छे ढंग से मनाना चाहिए था 50 साल हुए तब मनाना चाहिए था जब 60 साल हुए तो मैंने बड़े शांत से यह समीदान दिवस मनाया और हाथी के उपर अंबाडी में मैंने समीदान रखा और मैं नीचे पैदल चलता था मुखे मंद्री और मैंने शुरिन नगर में बहुत बड़ा उसकी यात्रा निगा लोकों की सम्विधान के प्रति स्वत्या बने इनको सम्विधान के नाम पर जूट मुलने में लगातार कोई बताएं हमारे मेनिफेस्ट में लिकाए क्या हमारे भाशन में के निकलाए क्या कोई किसी कारकदा ने किसी जंदर में कहीं बोल दिया उसी को उचान करके पूरी तरह हमारी पार्टी को हमारे वर्जन को मानने कर तोयार नहीं है और खुद कहते हैं कि बताओं हमारी मेनिफेस्टर में काँ रिखा है ऐसे दोगला पर नहीं चल सकता है आपको जवाब देना पड़ेगा या बिल्कुल ठीक है कि एक पूरा एको सिस्टम जो है वह इसमें अलेक्शन की बात चल रही है लेकिन कहा जाता है कि अगला चुनाव ही मोदी आएंगे तो नहीं कराएंगे आरक्शन खत्म कर देंगे लिखी चीजों पर भी जूट फेलाया जाता आपने सीए का जिक्र किया तीन क्रिशी कानून जिसमें कहा गया कि किसानों की जमीन चीन जाएगी वो कहीं नहीं लिखा था लेकिन वो भ्रहम फेला फेला कर फेला फेला कर चीज़ें जो है वो खराब की गई आप जब इस बार यह कह रहे हैं बार बार कि मोदी मर जाएगा लेकिन धर्म के नाम पर आरक्शन नहीं आने देगा ये बड़ा बड़ी स्ट्रॉंग और हमने पाडशाला में दिखाया था कि आप ये आज से नहीं कह रहे हैं आपने गुजरात के सीम रहते वे भी ये चीज जग जाहिर की थी आपको क्या खत्रा दिखता है अगर धर्म के नाम पर आरक्षण आया मुसल्मानों को आरक्षण में इसमें मोदी मुद्दा ही नह था देश के गणमान ये लोग समिधान सभा में बैठे थे डॉक्टर राजेंद बाभू बाबा सभा में बैठकर पंडित नहरू करें सब बैठे थे उसमें तो कोई आरसे बीजेपी वाला उसमें तो सवाल ही नहीं था ऐसे और सभी संप्रदाय के लोग बैठे थे और समन में मिल बैठकर के लंबी चर्चा के बाद पर किया कि भारत जैसे देश में धर्म के आधार पर आरक्षन भारत के नुक्षान करेगा ये लंबी सोच के लिए ठीक नहीं है जहां तक दलीत का आदिवास होगा तो सामाजी की मवस्ता पिछले सेंकड़ों वर्सों में समाज म बहुत बड़े वर्क के साथ जन्म के आधार पर अन्या हुआ तो उसका प्रायस्चीत करना जरूरी था और उसमें ये सुझाव निकला और ये ये निर्णे भी सनातनियों ने किया है संविधान सवा में जो लोग बैटे थे सब सनातनी थे जितने बैटे थे सब सनातनी थे नहरुजी जैसे कुछ अप्पायाद हो सकते हैं जो अपने आपको उससे उपर मांते हो लेकिन जादातर वही लोग राजेंदर बबु ठीका करके बैठते थे ऐसे लोग बैठे थे उन्होंने निर्णे किया था कि हमें यह प्रायशेट करना है आरक्षण दे रहा है और इसलिए मैं उस भावना से जुड़ा हुआ हूं मैं संविधान के स्पिरिट को जीना चाहता हूं मैं संविधान के शब्दों का प्रतिश्णा बढ़ाना चाहता हूं और इसलिए मैं डेव बन से कह रहा हूं कि सम्विधान की भावना के विरुद्ध धर्म के आधार पर अरख्ष है इसका मतलब यह नहीं कि मुसल्मान को बेनिफिट नहीं मिलेगा जैसे हमने जब पर्लामेंट में दस परसंड का किया रख्ष है कि सामाने जाती के गरीब लोग हैं उनको और क कोई जगड़ा नहीं हुआ किसी का लूटा नहीं चोरी नहीं कि सामाने वरक के वो ब्रामिन होगा बनिया होगा उसका बेटा भी अगर वो गरीब ही वाला है उसको मिलेगा उसमें मुसल्मान समाज के भी जो अरक्षन कहीं मिलता नहीं है उनके भी गरीब लोग है उसमें ह मुसल्मान को नहीं देंगे ऐसा मैं नहीं कहा रहा हूँ मैं कहता हूँ दर्म के आधार पर रचना नहीं हो सकती है इस देश में गरीब है तो हिंदू हो मुसल्मान हो इसाइव हो पार्सी हो कोई भी हो सब को benefit मिलना चाहिए जहां तक आदिवासी और दलीत का सवाल है इसके पीछे हजारों साव का इतिहास पड़ा हुआ है और इसलिए वो एक स्पेशल कारण है और जो समीदा ने सही निर्णे किया और जो आज भी देश उसका रिस्पक्र करता है हर पुलिटिकल पार्टी रिस्पक्र करती है और मैं नहीं मारता हूँ कि कोई पुलिटिकल लाते मुसलमान मुसलमान करने वालों के विरोदी है यह धर्म के अथार पर भूट में इनके खेल जो खेले जाते अब उन्हों इस बार मैनिफेस्टों में कहा है कि हम जो ठेके देंगे वो ठेके इस प्रद्दति से देंगे इस यह देश कैसे चल सकता है फेका दिया जाता है उनकी क्षमता है कर नहीं रिसूर्सड रेकॉर्षे करने यह सारे चीजे देखरने ठेका तो इसके बदले में जब लोग कहते हैं कि आप मुसल्मान विरोधी हैं वो कहते हैं कि मुसल्मानों को इस देश में डराया जाता है मोधी इनके खिलाफ हैं हिंदू मुसल्मान करते हैं जब चुनाव होता है जब अटलजी की सरकार थी तब भी हमारे में पेस्ट्रों में रहता था राम मद्दीर तब भी रहता था था तिन सफ़तर तब भी रहता था यू से से मोधी की सरकार है अब जो काम हो गया वो नहीं रहता है जो बागी हो गाव हो रहता है जहां तक हमारा सवार यह सिद्द करें कि यह हमारा जैसे मैं कहता हूं वाइक सेक्टूरेशन मिज़े करना है सरकारी योजनाव का सेक्टूरेशन बड़लब गाउं में 50 लोग है जिनको गर मिलना चुछिए बड़लब 50 को 50 को मिलना चुछिए फोटीन है इनको नहीं बड़लब उसमें सब समाज आजाएंगे सब धर्मा आजाएंगे आप जब 100% की बात करते हैं तो सामाजी गिन्याय की यह गारंटी है मोधी हर काम उस प्रकार से करता है कि वह सब को सब मिले इसके लिए करो अभी में मैं पब्लिक लिए कहता हूं कि हमने चार करो घर बनाए अब कुछ परिवार हैं विस्तार हुआ उनका तो उनको एक घर की जरुत है तो राज्यों से मुझे कहा जाता है साब अकर कुछ और बकांग हो जाए तो मैं नहीं पड़ेगी तो मैं पब्लिक लिए भी छभाव में कहता हूं कि आप चुनाओं में जाते हो तो जाये लिए अगर कहीं कोई नजर आ जाएं कि अभी घरब मिला नहीं है नल से जल मिला नहीं है जैस का कनेक्शन नहीं मिला रह गया है तो आप उसकी चिठी मुझे लिग दीजिए और उसको मेरी तरफ से कह दीजिए कि मोदी की गारंटी एक तीसरे ट्रम में मिल जाएगा और मैं कहता हूं आप ही मेरे मोदी है कि मुझे काम करना है तो यह दर्म के तो एंटी मुस्लिम जब कहते हैं कैसे कैसा लगत नहां इस्लाम के विरोधी हैं नहां मुसल्मान के विरोधी हैं हमारा कामी नहीं है जहां तक गाली देते हैं यह नहरू के जमाने से इस प्रकार की गाली देने का दूसरा पहले गाली देते थे क्योंकि उनको कम मैनत में ज्यादा मुनाफे वाला काम था क्योंकि गाली दे तो यह मुसल्मानों के दुश्मन है तो आप अपने आप मुदरस्मान के मित्र बन जाते हो कुछ किए भी ना तो बुफद में फाइदा मिलता है तो इसलिए होना यह एक भाय का बाताउन बना करके फाइदा लेने के लिए दुकान चलाए रखिए मुसल्मान समय समय जब समझता है जब मैं तीन तलाक कानून खतम करता हूं पुरंपरा खतम करता हूं तो मुसलिम बेहनों को लगता है कि यह तो जिन्योन आपमी है मैं जब आयुश्मानकाड देता हूं तो उसको लगता है यारे तो जीनियून लगती है मैं कोवीड का वैक्षिन देता हूं तो उसको लगता है यारे तो जीनियून आदमी हमारे साथ तो कोई बेदी नहीं कर रहा है इनकी परेशान ये हैं कि उनका जूट अब पकड़ा जाने लगा है इसलिए उनको ज़दा जादा भ्रह्म भानाने के लिए बिना सरपैर के जूट बोलने पड़ रहे हैं पर प्रदानमंद्री जी इसमें चोटा समय एक सवाल और जोड़ रहा हूं कि इसमें कोई दोराय नहीं कि आपकी किसी योजना में हिंदू मुसल्मान होगा हूँ घर मिलना है गरीब को मिलना है वो गरीब कोई भी हो सकता है लेकिन 2002 से आज 2024 हो गया हम और आप किसी समान को खरीदने जाएंगे तो दो साल तिन साल के बाद शायद नहीं कर देंगे कुछ नया ट्राइब बाइस साल से यही नेरेटिव कैसे मुसल्मान बार बार खरीद ले गुजरात में आपको मालूम होगा साइद अठारा भी सर्ताप्ति से रेकॉर्ड अवेलेबल है कि दंगे गुजरात में होते थे उसका है दस साल में साथ साल दंगे होते थे दोजार दो के बाद गुजरात में एक भी दंगा नहीं हुआ है गुजरात में मुसल्मान जो हैं आज बीजे भी वोट देना दे रहे हैं दूसरा मैं आज पहली बार कह रहा हूं मैं कभी पहले कभी इंविश्चर को ले आए मैं मुस्लिम समाज को कह रहा हूं उनके आत्ममंतन करिए कि सोचिए कि देश इतना आगे बढ़ रहा है अगर कमी आपके समाज में महसूस होती है तो क्या कारण है कि सरकार की व्यवस्थाओं का बेनिफिट कॉंग्रेस के जमाने में आपको क्यों नहीं मिला क्या कॉंग्रेस के कालखंड में आप इस दुर्दशा के शिकार हुए हुए क्या आत्ममंतन कीजिए और एक बार तह कीजिए ये आपके मन में जो हैं कि सत्ता पे हम बिठाएंगे हम उतारेंगे उसमें आप अपने बच्चों का भविश्खाराब कर रहे हो मुसल्मान समाच दुनिया में बदर रहा है जी आज मैं गल्ब के देशों में जाता हूं इतना सम्मान वेक्ति हैं तुमसे मुझे मिलता है और भारत को भी मिलता है उन्स सबको लगता है हमारी हैं विरोथ हो रहा है अब साओधी एरेविया में योगा आफिशल सिलेबस का सब्जेक्ट है यहां में योगा की बात करो तो आप यह चला दें एंटी मुस्लिम है मैं गल्ब के देशों में जाता हूं इस सारे अमीर लोग जो है मैरे साथ बैठते होंगे लंच या डिनर में जुरू मुझे योगा के विशे में पुछते हैं कि मुझी जी इसका स्पेशल ऑफिशल ट्रेनिंग लेना है तो क्या करना के तक करना कोई कहते हैं मेरी पत्नी इंडिया जाती है योगा सिख रहे साल बेर एक महिना तो बोले वह ही रहती है अमीर की पत अपनी बच्छों की जीन्गी को तो सोचो अपना भविश्त तो तो डो मैन चाहता हूं कोई समाज बंधुआ मचदूर के तरह जीन्द nghi जिए क्योंकि कोई डाण रहा है क्योंकि कोई डाण गारा रहा है कि अदूशना अगर आप बैटना उटना शुरू करोंगी भाजभ प्रदानमंद्री जी जिसमें कई बार मुसल्मान भी फसता है कई बार ऐसा लगता है कि उनको यह क्यों नहीं दिखता कि कश्मीर में पहले मुसल्मान का बच्चा पत्थर चलाता था आज वो रोजगार ले रहा है लेकिन मैं फेक नेरिटिव के बात करूं सर्थ आपके उप बाहर सबसे गलत पेश हुई है आपसे मिलने वाला आपको जानने वाला अलगी जानता है और बाहर तो अलगी दुनिया है यह फेक नेरिटिव इतना पहलाया अपने दोस्तों का कितना लाग 16 लाग करोड 12 लाग करोड माफ कर दिया राइट आप को समिधान कर देंगे किसा लेकान को गाली देते हैं जो भी चीज़ें लेकिन इस बार जब अमिशा जी का एक वीडियो फेलाया गया आप लोग काफी उसको लेकर अग्रेसिवली आपने का कि यह बहुत गलत हो रहा है इस पर आपका रियाक्शन पहले से अलग था बाकी के जूट से ऐसा क्यों और य हरान हो जाएंगे अमिताब जाहब पूरी रात सोनी पाए रात को ही मुझे एफायर करनी है बोले मेरे साथ ऐसा क्यों हुआ मैं राजनिती से मेरा कोई लेना देना नहीं मैं बोले दूर से नमस्ते करता हूं दुखी थे बहुत मद्धब देश में एक्शन दिये गए उन लोगों पर तो ऐसा नहीं है कि पहले प्रयास नहीं हुआ है और मैंने जब दिवाली का बीजेपी का कारेले मैं गेट टोगे मैंने मेरी जी ट्वेंटी समीट में सबने चिंता व्यक्ते की हमारा वीडियो कांफरंस में समीट उसमें मैंने कहा है यह सब कह रहे हैं पर मैंने उनको एक सॉल्यूशन दिया मैंना कहां हरे के उपर एक मैसेज पहले आना चाहिए यह AI-generated content है आप उसको उस रुप से जो लोग पकड़े जा रहे हैं वो कहीं ना कहीं कांग्रेस के लेना देना है उनका नहीं समाल यह है कि यह जो एक आत्म विश्वास खोश चुके हैं यह चुनाम का नहीं है जनता के साथ उनका कोई कनेक्ट के लिए ते हर चीज में को जूट बोला पड़ा है अब में जूट बोले जैसा वो किसान अंदोलंग में जूट बोले जैसे वो हमारे कोई भी निल्ला हो हर प्रगार से जूट फैला ला क्यों प्रिक उनको लगता है कि यह तो होता ही चला जा रहा है तो रोक तो सकते नहीं है खुद कुछ कर नहीं सकते तो फिर आप confusion पादा क तो यह उन्होंने खेल शुरू किया है हगनीवीर पर जूड़ कोई विश्य ऐसा नहीं है जो देशित का हो वो उसकी चर्चा कभी की नहीं उन्होंने स्टडी किया नहीं किसे ने पकड़ा दिया उनको लगता है इसे लोग भड़केंगे वोट मिलेगा और उनका इरादा है बढ़काना और अब वो पूरी तरह फर्जी बातों पर ही निर्भर है फर्जी नारों पर निर्ण है वह यह यह हाले हुगा अब यह जो फर्जी खेल चल रहा है फर्जी वीडियो के सारे चुनाव जीतने की कोशिशी देश में कभी नहीं चल सकती जी और मैं मानता हूं जमीन की स्थिति बिलकुल आ रहा है अब यह कभी EVM को लेकर क्या फर्जी चलाते कोई मुझे बताएगी लोग मुझे कहता कि मोदी जी इतनी मेहनत क्यो हाँ वर्यजों से बादेश की वर्येश को छो जा रहा है यह पर से कहते हैं कि आप अप पुटीन बाबा है आं आप ताना इशाह हैं ईयुक्त क्या एको सिस्टम चलता है जो कहता है आप पिटलर हैं आप ताना शाह हैं आप आएंगे तो ये बदल जाएगा चुनाव नहीं होंगे इन सब चीजों को आप कैसे देखते हैं के एजेंस यहां भी आपने कंट्रोल कर लिया तमाम चीफ मिनिस्टर आपने जेल में डाल दिया है कि क्या टाइंटिविक तरीके से इस सब्चेक का एंडालीस हो सप्टा है क्या है अब या सब्चेक का आप इसुशाथ आप पाट साला चाला है पाट साला में अब बैट करके तक आप पॉइंट होते हैं चलो और फिर सामने पॉइंगरेस लिखो कौनुआ हमारे बेढ़ता है 통की दादी ने कहा किया तिक मार करो। मुदी की पार्टि की में पहले जो नेता थे किस ने किया किया तिक मार करो उनके पर्णा नने क्विए तिक मार करो नहरु जी का पहला समसोदन क्या था समीदान का टिक मार करो इमर्जंसी के वक्त अधिक पत्रकार जेलों में कविता लिखते थे टिक मार करो आपका कोई गाना पसंद नहीं आया अब मजूर सुल्तान पुरी जी को जैल में डाल दिया कि शुरकुमार सारे गाने बन कर दि ते कितने लोग पढ़ें कितने समय पढ़ें पर सरकार कितनी घर आइए वसाब लगाओ हमारे कामने इसा लगाओ नौशना के जहार लेकर के पिक्रेग मनाते थे बताएए कॉन से ज्यमक्रशित थी आप समझाईए मन माने तरी से लोगों घर गीराना नश्बंदिया करवा आपने गायतरी जीवी के साथ क्या जुल्म किया था आपने अर्टिकल थी से कहां सो बार दुरुपयोग किया गया यह सारी बाते यानि इस पूरे चेक लिश्ट को आप एक बार आप अपने तरीके से निकाल लिए हंडेट पॉइंट और टिक मार किजिए जी मैं तो एक सब् अपकी पाट साले चली और और मैं वानता हूं कि सो में से एक बिंदू पर आप में कहीं पर भी एक छोटा सा जम्स भी कि जो आरोप लगते हैं वो बाला जम्स नहीं निकलेगा है हम यह जो सहर है ना इसी का कारान है कि हम पूरी तरह डिमोक्रेट है हमारे रगों में डिमोकरसी है वन्ना जो गालिया पढ़ रही है जिस पर गार का जुल्म हम पर हो रहा है चुप चाप सहते जाले मजबूरी नहीं है जी दुनिया की सबसे बड़े लोगतंत्रगां पूर्ण बहुमत के साथ दस साल से शासन बेदाग सरकार तेरा चौदा साल का राज्य का मुक्षिया के रुप में सासन तेज साल का लंगा जीवन एक दाल नहीं लगा है उसके बावजुद भी यह जितनी गाली गलोच को एक आत्मी सह रहा है एक शब्द बोले मिना सह रहा है इससे बड़ी डेमोक्रेसी का पूरा पूरूफ क्या हो सकता है यह सवाल हम पूछते हैं न्यूजार्ट की डिबेट शो में भी सवाल पबलिक का शो पर भी कि आप लोग रोज आते हैं टेलेविजन पर जो बोलना है गाली देना है सब बो मोदीबक मैं तो boycotted हूँ आप भी शायद boycotted है हम लोग थे उस 14 वाली लेस्ट में boycotted journalist है हमारे चैनल देखे 14 के लिस्ट का मतलब है 2014 से जुड़ा है जए है तो पेण्टी-फोर दास और चुट जायरे कि आफ ताना शाह है कि आप ताना शाह था जो कहरें कि ताना शाहwat आप कुछ़ भी माको गाली देना नहीं छोड़ा है मेरे परिवार को गाली देना नहीं छोड़ा है ऐसे अभदर व्हाशा का वापयोक किया है लेकिन भी और ने ऐसा Darren कॉने अधर सा malt Radhaaren बना दिए उसके मेरी मा नाइं है पास कोई सपना मा का में एकप्रिकार से तो उस प्रकार से मैं तो गुनागार को एक प्रकार से वो तो नहीं मानती होंगे याश मैं माफी के साथ ये सवाल पूछ रहा हूं क्योंकि आपका कभी निजी भाव बहुत बाहर नहीं आता लेकिन क्या ये चीज आपके बैक ऑफ दा माइंड चल रही है सर जो आप लोगों से शायद नहीं बोलते होंगे कि 2002 के बाद ये पहला चुनाव है सब कुछ होगा लेकिन आपके मानें आप हर चुनाव के बाद उनका पैर चुने जाते हैं ऐसा है कि मैं मैं तो कभी उसमराजिति में था नहीं अच्छानक मुझे कि संक्रण का काम करता है अच्छा जी का फोन आया कि विराथ को काम के पास आया है कुछ में गुजरात जाना है कि क्यों कुछ है कि अब कर देश बर का काम देखता हूं विजे गुजरात क्यों हो को अजुआ हूं पाक्ट्टि का है कामकरी रहा हूं में रुसमें गुजरार कभी करी दिख लेकर ता हूं नहीं याप बहुत होगा संगटaba अब तुम पर स्पार्ट भर मैं तो कुंभी सरकार चला ही कि नहीं मैं जांता नहीं किसी हुँ है मैं कि पूली स्थाना नहीं देखा मैं करूंगा तो मैंने मना किया उनको अधूसरे दिन सुवेव हुआ अडवानेज इसका फोन के नगी तुम पमना करें आ गयों तो मुझे मालूम नहीं था मुझे क्यों बुलाया और मुझे नहीं नहीं बुले आओ जरा बात करेंगे तो मैं अड़ाइब दूर सब लोगों ने कई दिनों से चल देखिए और यह सब का मत बना है के शुवाई का मत बना है तो भी नरेन भाई को भेजिए इसलिए आपको जाना है तो फिर मैंने अड़ेल जी को फोन किया मैं का ट्रेल जी में आता हूं तो पहले मेरी मा से मां से मैं और मां से मैं कहा कि मां भाई तो तो नहीं तो दुनिया लग थी अब मुझे वापिस में आ रहा हूं गुजरात अच्छा बोले तुम गुजरात होगे चोलो अच्छा है उनकी खुशी यही थी कि पास नस्दीग और दुन दुन मुझे दो बाते कहीं देख भाई गरीब की चिंदा करना और दूसरा गुजराती में रिश्रत को लाच सब्दा है कभी लाच बत लेगा शाद उस दिन के टाम सब इन्या में रिपोर्टर भी है तो यह तो मेरा तब से फिर एक बार नाता जूड़ा वैसे तो मैं बड़ा कट अप्ट रहा को बाहर ही रहता था फिर मैं जब नामंकर करने गया पहली बार तो मैंने का चलो मा के पैर शुक्र करके जाते हैं तो मैं मेरे भाई के कर गया माने मुझे गुड़ के लाया तब से लेकर के मैं जितने नामंकर किये हैं सब नामंकर के पहले में मा के पैर चुने गया और नामंकर कर गया तो गुर देती थी यह पहला मेरे जिनकी का चुनाव है जब मैं मा के पैर चुए बना जाओंगा लेकिन मेरे में एक भाव भी आता है कि आज 140 करोड़ देश की करोड़ों मात आये हैं उन्हों दे जिस प्रकार से मुझे प्यार दिया है आशिवादी है उन्हीं का स्मरन करके और फिर मागंगा तो है है तो कमी तो है है पर देख रहा हूं कि करोड़ों मात आए शायद भावात्म गुरुप से मुझे हमेशा शक्ति देती रहेंगी और देती रहें हैं शायद आज जो लोग यह इंटर्वीव देखेंगे उन्होंने इतना भावुक होते हुए शायद आपको कभी नहीं देखा होगा आपके रेक सामने मा का जो भाव मैं देख रही हूँ मैं भी एक मा हूँ मैं समझ समझ रही हूँ कि यह भाव क्या होता है शायद शायद लोग यह भाव पहली बार देखेंगे क्योंकि आप थोड़े नाइम मजा गुड़ा प्युक्वालिटीशियन लगें मैं गरीब की बात हो दुख्यारों के बात हो तो मैं इमोशनल हो जाता हूँ अब मेरी यह मेरी विक्रेस भी है यह सारवजेन एक जीवन में ऐसा नहीं होना चाहिए लेकिन अब मैं आर्टिविश्यल जिनकी जी नहीं सकता हूँ अब माहों की बात कर रहे थे कि करोड़ों माएं आपके साथ हैं एक पिता का मैं आपको अनुभव बताता हूँ मेरे सामने किसी वेक्ति को मैंने यह कहते वे सुना अपने बच्चे जिनके बाहर काम कर रहे थे कि वापस आओ तुम्हारा वोट यहां है और अगर अपना पित्री रण चुकाना चाहते हो तो नरेंदर मोधी को वोट देखे जाओ मैं मां सब्द बोलता हूं मतलम मेरे मन में एक समगर संसार है उसमें बच्चे भी है छोड़ी बेटियां है पर मां सरूप मैं बोल रहा हूं तो मैं मां कहते को यह बाइयोलोजिकल चर्चा मेरी नहीं है बड़ा भाव है लोगों की तरफ प्रदानमंत्री जी लेकिन मैं एक दिमाग में एक सवाल आता है कि आप हर बार जब चुनावी रैली में जाते हैं आप कहते हैं कि भारत मेरे तीसरे टर्म में तीन नंबर की एकॉनमी बनेगा आप देश को आगे ले जाने की बात कर रहे है आप एक ग्रोथ ट्रैजेक्ट्री पर डालने की बात कर रहे हैं आपको नहीं लगता कि एक इको सिस्टम होगा जो यह भारत की बढ़वुत्री को रोकने की कोशिश करेगा सिर्फ देश में नहीं बाहर भी और इनने कुछ लिंक नजर आता है कुछ मुझे लगता है कि यह विरोध जो तीवरता है इसकी उमर चार जुन तक है चार जुन के बाद नहुं की हैसियत होगी नहुं का होस्ला होगा सिर्फ और सिर्फ मेरे देश की ताकत होगी मेरे देश का सामर्थ होगा मेरे देश के लोकतंत्र का सामर्थ होगा मेरे देश के 140 करोर नागदिकों का सामर्थ होगा और दुनिया भारत के लोगतांतरिक सामर्थ को नए सिरे से देखना शुरू करेगी और यह जो भी है बहुत देख रहा हूं पूरी दुनिया भारत के चुनाओं को इंफ्लिएस करने के लिए कोशिश कर रही है जो कि उनको नहीं करना चुक्छी यह वो अपना उपीनियन नह शक्ति होती हो बड़ी जवर्दस्त होती है वह आपातकाल के चुनाव के बाद देश ने देख लिया है कि भारत का घरीब के मगए आदमी में भी लोकतंत्रस वतंत्रदा यह आदर्श क्या होते हैं उन्हें दिखाया है और इसलिए इसमें तो वह कुछ करनी पाएगे मुझे पक्ता विश्वास है कि जब दीपक भूजने को होता है तो यह वो फटपटाहत है अब उनको अंधेरे में जाना ही जाना है जाना है एक काम जो आपने किया है जो हम लोग भी बाहर जाते हैं विदेश दौर आपता कवर करते हम लोग अभी यूएस गये थे तो मन बड़ा गर्ब से भर गया कि बाइडन साब के वाइट हाउस में मोधी मोधी के नारे लग रहे थे हम लोग आपस में चर्चा कर रहे थे कि वो भी अंदर सोच रहे हों कि किस महमान को बुलाया है कि हमारे गर में मोधी मोधी के नारे लग रहे है तो यह एक सेंस ओप प्राइड जो सेंस ऑफ प्राइड जो आपने भारतियों में और हिंदूओं में भराय क्या यह आपकी आपकी सोच थी कि मुझे ऐसा करना है मेरा मेरा जीवन ही इसके लिए है सवाल सोच का नहीं है मैं चाहता हूं कि जो भी भारत को प्यार करता है उसकी चम्री का रंग कोई भी हो जो भी भारत को प्यार करता है वो भारत पर गर्व करें और आन बान शाथ के साथ गर्व करें और समझ करके करें आंग बंद करके करें मिरी अपेशा नहीं है और मैं हिंदूओं तक सिमीत रहे करके इतने बड़े महान देश को अन्याय करना नहीं चाहता हूँ वो तो पाप होगा अगर मैं जिरब हिंदूओं में ये भाव भरू तो मैं पाप कर रहा हूँ मुझे तो भारत को प्यार करने वाला दुनिया के किसी भी भूबांग में पड़ा क्यों नहुआ हो वह मारत मेरे भारत को प्यार करता है और मेरे भारत के लिए गवरफगान करें तो मैं पर दुनिया आपने देखा होगा महात्मा गांधी के 150 साल हुए पचास साल भी हुए थे, सौ साल भी हुए थे, दुनिया को पता तक नहीं चला, मैंने मात्मा गांदीजी का सबसे प्रिय भजन, बश्न भजन, मैंने तई किया, कि दुनिया के एक सो पचास देशों में, वहां के टॉपों स्कलाकारों से, ये होना चाहिए, और किया, दुनिया के एक सो पचास देशों के टॉपों स्कलाकारों ने, एक गुजराती भजन, मात्मा गांदी का प्रिय भजन, सारी दुनिया ने गाया, मैं मेरे देश के गवरों के लिए, दुनिया को जोड़ना चाहता हूँ, मेरे लिए, उसमें कहां किसके गोद में पैदा हुआ वो मुद्दा ही नहीं है, किस भूमी में पैदा हुआ, वो मुद्दा नहीं, पूरी दुनिया मेरे भारत का गवरों करें, यह मकसर लेकर के मैं तो निकला हूँ, मेरा तो कम्मिटमेंट है यह, जीता भी तो इसी के लिए हूँ, योग दिवस भी, आंतराश्य योगा आंतराश्य которой अलाइश, हर ठेत्र में मैं एनवार्मेंट को ले कर के, हमको भी, मैंने का, वन आर्थ, वन फामिली, वन फूचर, फिर मैंने का, वन सन, वन वर्ड, वन ग्रीड, विझली के लिए मैंने का, तो मेरी हर सोच में, मैं ग्लोबरी मैंने हमारे चंद्रियान ग लेकिन मैं किसी भी जाती धर्म संपरदाय रंग रूप भूबा कहीं से हो मेरे देश के गीद गाई दुनिया इसके लिए तो मैं पएदा हुआ हुँ जी अब देखे हम तीन सो से जादा कला कुटिया जो चोरी की है हम वापिस लाए अब यह पहले भी हो सकता था जी लेकिन हमने वह विश्वा दे और मैं तो देख मुझे पत्रकार परिवार में से भ बना दिया यह बच्चे उनिवर्सिटी साथ से गुम रहा है जी ने कूल और स्ट्रॉंग दोनों बना दिया प्रदानमंत्री एक सवाल है जो कम से कम मुझे ट्रबल करता है मुझे कहीं ना कहीं यह देख कर तकलीफ होती है वो है कि जिस तरह का हम एक वाक्या देख रहे है प्रजवल रेवर्ना मेंबर ओफ पार्लिमेंट रहे हैं उनके पिता जी उनके फार्म हाउस से एक महिला एक हेलपर मिली है कल और जिस तरह के वीडियोज दो हजार नौसोचिछिटर वीडियोज की बात की जा रही है और वो आदमी भाग जाता है देश से इस पर हम क्या करेंगे क्या हम लाचार मजबूर है क्या हम वापस लाएंगे इस पर न्याय कैसे मिलेगा महिला हो पहली बात है एक कानून विवस्तर का मुद्धा है अगर बंगाल में इस परकार कर घटना होती तो बंगाल की सरकार जिम्मेवार है गुजरात में होती है तो as far as Modi is concerned, as far as BJP is concerned, as far as our constitution is concerned, मेरा साप मत है कि ऐसे अत्याचारियों को जराबी बख्षाने जाना चाहिए, कठोर से कठोर से होनी चाहिए, और जो भी कानूनी रास्ते हो, उनका भरपूर इत्माल करना चाहिए, लेकि ये 2,900 या 3,000 वा 5,000 जो भी हो, एक दिन की दो होगी नहीं, इसका मतलब तपका है जब वो उनके सरकार के भागीदार थे, देवगोडाजी की पार्टी और कॉंग्रेस पार्टनर पेते तपका है, इसका मतलब उन्होंने सरकार में रहते हुए, ये सारा इखटा करके रखा, और चुनाओं में भी एक निश्चित समाज के लोगों का मतदान पूरा हो गया हो ब्लॉक, वो कले का, उसके बाद उसको भार लाना और उसको भी उसको वीदेज बाहर भीड़ने के बाद बाहर लाना, ये बहुत ही संकास्पद है खेल, कि आप उपने राज्य से जाने दे रहे हो, अगर आपके पास जानकारिया तो आपने वह रखते है, एरपोर्ट पर रखते, आपने कुछ किया नहीं, भारत सरकार को कबी इंफार्म नहीं किया आपने, इसका मतलब ये उनका राजनितिक खेल है और उनको मानूम है कि ये उनके कारकाल के सरकार में जब उनके भागी जारी थी तब कहीं उन्होंने जमा करके रखा हुआ है मेरा मुद्दा वो नहीं मेरा मुद्दा है किसी भी गुनेगार को बक्षा नहीं जाना चाहिए हमारे देश में एक खेल बंद होने चाहिए वापस लाएंगे वापस लाना भी चाहिए और उसको कड़ोई से कड़ी कारवाई होनी चाहिए कोई इपसेंट बढ़ता ही होना चाहिए फिदान मंत्री जी एक बड़ा मुद्दा जो इस चुनाव में बेरोजगारी और महंगाई की बात विपक्ष करता है कि महंगाई बहुत बड़ी हुई है और बेरोजगारी पर आपका जो रुख है कि पांच साल पहले आपने कहा था पर जो है उसकी विश्वस्नियता पर आपने प्रश्न उठाए थे क्या बेरोजगारी और महंगाई आपकी सरकार के लिए चुनावती है और जो सवाल उठ रहे हैं उस पर आपकर या चाहिए पहली बात है कि आज आउसर ही आउसर है हमने चुनावतियों को चुनावती दे जो डेटा मिलता है उसको आधार बनाए अब जैसे पी एलेफेस का डेटा उससे तो विश्वस्न नहीं मानोंगे आप पी एलेफेस के डेटा को तो विश्वस्न होगाई बेरोजगारी दर पिछले स्थे साल में सबसे निचले स्थर पर है उसी प्रकार से ग्रामिन 2017 से लेकर के 2023 भीच लेबर फोर्स पार्टिशिपरशन रेट पिछले दिनों से सबसे ज़्यादा बढ़ा है 2017 49.8 प्रतिशन लेबर फोर्स पार्टिशिपरशन रेट 2023 में लगवक 58 परसंट हुआ है अब इसको क्या कहेंगे बेरोजगार इतर 6 परसंट से अब करीब करीब 3 परसंट हो गया है इसको क्या नारी शक्ति की भागेदरी लगातार बढ़ती जा रही है दस साल में 10 करोड महला है विमेंस हेल फेल गूप में एक्टिव हुए वो एकनोमिकल एक्टिविटी के काम करती है और एक करोड लगपती दी और अभी मेरा लक्ष हैं तीन करोड ल कैस्ट मिलता है तब बनता है जी सरकार इनों के प्राइबेट जैब दोनों बढ़ाई गई हैं मुद्रायोजना लाखों लोगों को हमने बिना गारंटी लोन दिये और एक एक व्यक्ति ने एक एक दो दो लोगों को रोजगार दिया नए स्पेस खोल दिया हमने स्टार्ट का बढ़ा है जी आज ड्रॉन जीवन में इतना उप्योगी हो रहा इतना बढ़ा मैंडिफेक्टरिंग से ले करके सर्वी सेक्टर तक अज कोई भी टीवी डिदी के मेरा बले अलग अपरेटर रखता है जी ड्रोन दीदी का मेरा कार्क मैं पूरे देश में में वहत बढ़ हुआ है फाइव जी तब इस्तार कि टावर बार को लगे हुँगे तो रोजगर को मिला हुआ इंटरनेट आफ तिंग्स कितना बड़ा आउसर मिल रहा है याने एक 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 छेत्र को हूं आगे बढ़ा रहे हैं और इसलिए मैं मानता हूं कि अब अपना चाहिए सिक जी पर का हैं और जितने आउसर के संभावना हम देख रहे हैं वो भी पहले कभी नहीं सोचा गया है था मोदी जी वो कुछ पाकिस्तान से वीडियो भी आते हैं वो कह रहे हैं कि मोदी वहां भी प्रदान मंत्री बन जाए बिजली तो आएगी कम से कम लेकिन कुछ लोग हैं जिनकी तारीफ वहां के मंत्री कर रहे हैं कि आप देखें मैंगाई आप इंद्रा जी के समय देश पर किनी मैंगाई थी यह पाटसाला में करने करका में और मोदी के राज में Megat है कि 2014 के पहले कि दिम्हेंगाई थी 2014 और आज तो युद्ध का समय है और अब हैरान हो जाएंगे मुझे दूख होता है कहने से लाल किले पर से पंडित नहरू का भाशन है आपको और वीडियो दोनों मिलेगा उस बाशन में वह कहते हैं कि मेंगाई इसलिए बड़ी है ताकि नौर्थ कोरिया में लड़ाई चल रही है नौर्थ कोरिया में लड़ाई तब तो इतना ग्लोबलाइजेशन नहीं था और नहरूजी को महंगाई मरती थी अभी तो युक्रेन वगेरे में तो लड़ाई को दुनिया पर सीधा प्रभाव है क्योंकि वहां को चीज़ें हो है एने फूड फर्टिलाइजर एड फ्यू नहीं कर पाने की वज़े से वहां लोग एक टाइम का खाना छोड़ रहे हैं महंगाई की वज़े से नहीं मैं तो चाहता हूं आपके न्यूजवर मैं एक पूरा आप समय है कि इसी पर निकालिए जी और जानका लोगों को बलाए तू तू महमा वालों को नहीं मैं पक्ता पता हूं जी देश को पता चलेगा कितना जूट चलाते हैं जी और आप एक लुजवर आपका इसको समर्भी कीजिया बिल्कुल इस मुद्धे पर गहराई पर जाएंगे लेकिन प्रदान मंत्री जी एक सवाल जो हमेशा पूछना चाहरी थी मैं आपने का जून चार के बा तो कुछ बताईए और आप बार बार अपनी राली में कह देते हैं कुछ बड़े फैसले आने वाले हैं तो जनता एकदम दिल ठाम के बैठी है कि क्या फैसले आने वाले है थोटा सा ट्रेलर अगर मैं मैं आपको बताता हूं कि एक तो यह मेरा इसे मेरा मेरा सौफेरी ऐसा साहज बना हुआ है तो मैं बहुत आडवांस में सोचता हूं तो मैं और गुजरात में मैं एक्सपेरियंस भी था सरकार के बाद मैं क्या करना है यहां 14 में भी सोच के आया था 19 में भी मैं सोच करके बैठा था हूं देखिए हमें हमने जो काम किये हैं कि आप मेरा पहले कब देखेंगे तो पता चलेगा तीन तलाग पर हमने जो कानून बना था पहले कर दिया आर्टिकल 370 हटाने का काम हमने कर दिया शुरू में कर दिया एनी बड़ी समस्याओं से निपटना उसको पुरा करना इस नेचर में है और मैं जे तीसरा स्टम के लिए बड़े नेड़े चाहता हूं को महत्वपुर नेड़े कर ना चाहता हूं को तोड़ोड करने के नेड़े मारे नहीं होता ही ती सो दिन का प्लांन बिल्कुल रेड़ी है और मैं चाहर तारीक के बाद कि मैं मेरे देश को ग्रती पर नुक्षान होने देना नहीं चाहता हूं और यहां तक ट्रेलर तो पिछले 10 साल से आप देख रहे हैं उस लिस्ट में क्या पूरे देश देश में यू सी सी लागू कर आप भी है पहली बाथ है कि यू सी सी का जू भी Shree। वो कोई मोदी का कर्कम नहीं नहीं वो को बीजेबी भारत के संविधान निर्माताओं ने संविधान में कहा है यह लोग इतने सालों से कर नहीं रहे थे क्योंकि वोट बेंग की राजनीती उन पर सावार थी यूसीची हमारे संकल पत्र का हिस्सा है दूसरा इस देश की सुप्रीम कौट ने कम से कम दो डेजन बार कहा है कि भारत में यूसीची करो और ये देश में देखना चाहिए गोवा में अल्रेड़ी यूसीची है मेरा देश चल रहा है गोवा में सबसे ज्यादा माइनोरिटी है फिर भी यूसीची बहुत बढ़िया तरीके से उत्राखन ने बहुत अच्छे दिशा में कदम उठाए हैं तो एक के बाद एक प्रयोग है हम थोपने वालों में से नहीं हैं जी हम इवाल कर रहे हैं वाने अब दूक्षाल सब्सक्राइब करने काम करता हूँ मेरे सामने साफ है कि ये देश जब सौ साल का होगा तब आजादी के सौ साल जब हो जाएं तब देश कहां हो और ये रातुरात नहीं होता है जैसे मैंने एक इस बार बजेट में वाक्य बोला है अब जो ट्रेलर और आगे क्या पूछ रही हो ने इसमें मिलेगा आप मैंने ब देमोग्राफी को ले करके एक कमिशन बिठाएंगे अब ये क्या है तेकि दुनिया के बहुत से देश परेशान है कि वहां पर एजिंग के करण बहुत बड़ा पॉपुलेशन है अब डेमोग्राइश का ये रूप है मैंने चाहता तक 2047 में मेरे घर देश में जो सरकार का काम है अभी से सोच है मैं बहुत सोता हूँ कि आज आप जो नौजवान है बोट 2047 में बुड़े होंगे तब आप असाहता नारू हो इसके लिए प्लानी अभी से होना चाहिए मैं इस लिवल के काम कर रहा हूं जी मैंने अल्रेडी बजेट में वाइक बुला लेक करेंगे फिर हमाइन उनका चांस है मैं राजनीती में कौन आए कौन जाए कोई देश आथा नहीं होना चाहिए जो किसी व्यक्ति के अधर पर चलता हूँ जो मैं मोदी के अधर पर देश चले यह मोदी कभी नहीं चाहेगा ऐसा मेरा देश यह मैरा देश तो बहुरतना वसंदरा है जी यहां तो अनेक रत्त प्यादा होते रहे हैं आगे भी होते रहने वाले हैं और देश आगे चलने ही वाला है लेकिन इस प्रकारते माला जपने से कोई अपना भविशह नहीं बना सकता है हर एक को अपना बविश बनाने के लिए मेहनत करनी चाहिए जनता का विस्पाС यतना चाहिए जनता के सुगबुके साथी बनना चाहिए और वेकेशन ठोड़े कम करनी चाहिए बहुत सही कहा आपने आपके कोई political personal bucket list होती है सबकी कुछ जो हो गया जो सबसे आपके दिल के करीब था कोई एक चीज ऐसे बताईए कि वो हो गया तो वो मेरी achievement मुझे मैसूस होती है और बच क्या गया मैं मेरा काम का जो style है न वो एक बड़ा ही integrated होता है comprehensive होता है तुकड़ में नहीं होता है लेकिन मैं जब उसको बहार लाता हूं तो वो progressive unfoldment होता है जैसे मैं कहूंगा चलो भाई सबके bank account खोड़ो मुझे आथ मैं 2014 में नहीं नहीं आया और जंदन account का मैंने शुरू किया तो हमारे अरून जेटली बड़े परिशार होगे क्योंकि मैं हर तीसरे दिन monitoring करने लगा कि वह कितनी bank को नहीं किया बैंक वाले जुगी जोपड़ों में जाते हैं नहीं जाते बैंक वाले रेडी पट्री वालों के पास जाते हैं अरूर जी रहता है यह तो आपने क्या order कर दिया है वह होगा नहीं जी मुझे यह सो दिन में काम पूरा करना है लेकिन तब दुनिया को लग रहा थे जंदन account बैंक वाले मेरे जगड़ा कर रहे तक सब स्टेशन दी का परसा तो मिले मैं कुछ नहीं मिलेगा जीरो एमाउंट से एकाउंट फुलेगा तब आश्चे नहीं होता था लोगों लिग वही जंदन account कोरोना के समय कितनी बड़ी ताकत बन गया वही जंदन account फिर मैं उसको आ मंद्रेगा से जोड़ा यानि मैं जब बैंक के खाता दुनिया को दो लगा दुनिया का सब बड़ा financial inclusion उनकी गाड़ी महीं अटक जाती है मोदी की तो वहीं जुड़ू होती है और बाहर की जितने देश से लोग आए उन्होंने वो डिजिटल वही देखा तो जब करता हू लेकि सब्ली जे मैं यह करता हूं तुम नहीं कर रहा हो वह जाकर करें पर कुछ कभी पर्समाइब मैं सिंपल बताता हूं जी कैसे होता है मैं गुजरात गया मुक्च मंत्री के नादेव और मेरी पहली सचीओं के साथ मिटें थी तो उस समय हमारे सिक्षा सची मिश्य मारक गया है गुजरात जैसा राज्य गलचाल एजुकेशन में बिस नमबर पर मेरे में में चिपक गया वह पहली मिटिंग का हो फिर हर जून महिने में 44 डिग्री टेपरिशन होता है गुजरात में 13 14 15 जून तीन दिन मैं गाउं में रहता था उस गाउं में जाता था जहां मिन नीमम गलचाले जुगेशन है और मैं तीन दिन में पांच गाउं करता था उन् पांच गाउं में घर गर जाना और मैं चैना मैं विक्षा मांगने आया हूँ और मैं विक्षा मैं आप से वच्छन मांगता हूँ कि मुझे वच्छन दिजिए कि मैं मेरी बेटी को करना था और भी दीन भीक्षा मांग नहीं एद लेकिन आने उस काम के लिए भी को के इस काम के लिए मैंने हर स्कूल को इलेक्रिफिकेशन किया उसका में मैंने तिन दिवाली के बात देता था जिसमें क्वालिटी ऑप एजूकेशन याने पहले तो लगा कि यार मुदी गर्मी में ले जा रहा है गुमारा है लेकिन बात यहां तक पहुंचा दी तो मैं चीज इसको कहीं शुरू करता हो तो तो समझ लीजिए कि मैंने बहुत लंबा सोच करके आया है जब मैंने योगा की बात कहीं तब लोगों को लगा जैसे हर दिन मनाने के बात आती वैसे आएगा मेरे लिए वैसा नहीं था जी दुनिया में एक वीमेन डे के सिवाए कोई बी ऐसा डे नहीं है जिसे योगा डे हैं कि विमेन डे पकड़ गया है कि विमेन ने इसको ओनर शिप्लिया है योगा दुनिया ने खुद ने ओनरिसीब में ली है तो आप योगा के साथ में आई और वेध ले आया आया मैंम सब्सक्राइब न्याखने परने मेडिसिन का सब्जेक रखा आपके जो विरोधी करते हो गब राते और विरोधी यह भी सोचते हैं कि इतना कॉंफिडेंस के चार जून को यही रिजल्ट आएगा ज़रूर EVM में कोई चिप डाला मोधी चिप ऐसा है अब कुछ भी कि यह उसका आर्थ यही निकालते हैं को एतना डरे हुई है निजी कुछ लोग होते हैं जो दिवार दुटा सब दिखता है कि इसे बी भूद दिखता यह दिवार पर इसए पर आप करें बहुत नहीं पर जिलिए इसको लोग हो पढ़ें से हमने अब मुझे नहीं आपका बहुत बेस्त कारिक्राम मैं लेकिन आज अपने बहुत-बहुत धन्यवाद में बहुत सारे अध्याय देश के खोल दिया और यूजार का भी अजेंडा सेट कर लगा दी मुझे आपको पार्ट शाला अटेंड करके एक में दिन बाद अच्छा लगा होगा नहीं नहीं दैशा है आपका न्यूजवर हो आपका लेकिन आपको भी तो वेराइटी लेकि आना पुड़ता है जी गाड़ी चलती रही है फिल्कुल लेकिन आपने आपने भावुक होकर भी और देश को आगे ले जाने के लिए जो हमें रास्ते लेकिन आपने हमें इतना समय दिया और इतनी बेबाग तरीके से आपने सवालों से कभी कोई प्रॉब्लम नहीं होता है लेकिन मैं देख रहा हूँ आप लोग बहुत प्रेसर में रहते हैं वेडिया में ये की को सिस्टिम ने इतना प्रेसर बना दिया है कि आपको भी उनके दवाओं में उनकी भाशा में सवाल पूछने पड़ते हैं और उसके क करता है और आपको भी लगता है यार कहीं आउडेटर हो जाएंगे तो मैं तो चिंतित हूं कि देश के मिडिया को भी नूट्रल रहना कितना मुश्किल हो जाएगा और या तो उनकी भाशा बोलो या तो घर चले जाओ बना गाली कि सुनो यह यह हाल करके रख दिया है आप दूसरा देश में पहले पत्रकार जिता है अखबार आता था वह वांता ही पत्रकार पार शेंडर उसके वेल्यू भी ते आज सोशिल मीडिया से सबीपर उसको वो जानता है कि यह वह वेक्ती लिख रहा है मडलब पर उसको लेख नहीं दितना है उसका ट्वीटर नहीं है आपको मालूम है उनको इसके इंट्रेस्ट नहीं और उनको इसके इन्टेस्ट पर इंट्रेस्ट अगर फसाया तो इंट्रिव अच्छा नहीं फसाया तो फ्रेंडी मैग थी लेकिन वो गीता का ग्यान है ना करम किये जब फल की इच्छा मत करें इंसान बहुत बहुत धन्यवाद आपने समय दिया और सवालों थांकियो चार जुन के बाद मिलेंगे बिल्कुल इंतजार रह अखरूझल की जर्थि फ्रेंगे जो ऍकिन थे रह जाह ख्όल्चाबरा कैना थांकियो राखाति हें थैजर तक करा भाद मेंधूशन है य। क मॉली बुक्लूड को थातना थे दो रेक्तियो शुह ज़ी से ऐांकियो पर्वाद किके अन्यूम साभदैर थांकिन थो प्राय क